Hello dear students, once again welcome back to our channel gyanlab. So आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आपके क्लास ट्वेल्थ HSC 2023 बोर्ड्स के लिए। Let me change the marker. हाँ, HSC 2023 बोर्ड एग्जाम्स के लिए important questions from chapter number 1 to chapter number 8। आज की वीडियो में मैं चैप्टर नंबर 1 से लेकर चैप्टर नंबर 8 तक के हर एक चैप्टर में से कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, कौन से क्वेश्चंस कम इंपॉर्टेंट हैं, कौन से क्वेश्चंस पर आपको ज्यादा फोकस करने की जरूरत है, ये वीडियो लेकर आई हूँ। ये कंटेंट हम डिस्कस करने वाले हैं। इसके साथ साथ हम नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए चैप्टर नंबर 9 से चैप्टर नंबर 15 का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आएंगे। But other than this I have a very important announcement कि जनवरी में हम आपका live one shot series start करने वाले हैं। बेसिकली इस सीरीज में आपके बायोलॉजी और फिजिक्स के डिलीटेड, नॉन डिलीटेड पूरा सिलेबस कवर किया जाएगा एक वीडियो में एक सिंगल चैप्टर डिस्कस करके। आपको वन शॉट लेक्चर्स तभी समझ में आएंगे जब आप इन चैप्टर्स को पहले इन डिटेल पढ़ोगे। तो हमारे जिन चैप्टर्स की वीडियो फुल डिटेल में अवेलेबल है, आप उन चैप्टर्स की वीडियो पहले अच्छे से देख लो, उसके बाद आपको वन शॉट लेक्चर समझने में और देखने में मजा आएगा। So let's start with our today's video. आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की from chapter number 1 to chapter number 8। इस वीडियो को जल्दी जल्दी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ। ऑल राइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे चैप्टर नंबर 1। अब देखो, वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैं आपको बोलना चाहूंगी कि मैंने बोर्ड के पेपर सेट नहीं किए हैं, तो मुझे एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं पता कि कौन सा आने वाला है कौन सा नहीं आने वाला है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट में बोलते हैं मैम आप डायरेक्ट क्वेश्चन दे दो हमको, हम उतना ही पढ़ के जाएंगे। तो ऐसा नहीं होता बेटा, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं बता सकती मैं कि कौन सा क्वेश्चन एग्जैक्टली आएगा कौन सा क्वेश्चन एग्जैक्टली नहीं आएगा। मेरा जो एक्सपीरियंस है 6-7 साल का, उसके बेसिस पे, अपने एनालिसिस के बेसिस पे, बोर्ड क्वेश्चन पेपर के पैटर्न के बेसिस पे मैं आपको एक अप्रॉक्सीमेशन बता सकती हूँ कि इस क्वेश्चन के आने के चांसेस ज़्यादा हैं और इस क्वेश्चन के आने के चांसेस कम हैं। जिसमें से अगर मैं बात करूँ चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर नंबर 2 की, तो इनमें से कुछ भी स्किप करने लायक नहीं है, क्योंकि हर कॉलेज में हर जगह ये चैप्टर सबसे पहले स्टार्ट किया जाता है और बच्चों को ये दो चैप्टर्स ही सबसे ज़्यादा डिटेल में याद रहता है। तो चैप्टर नंबर 1 और चैप्टर नंबर 2 में एक्चुअली कुछ भी स्किप करने जैसा नहीं है। इसकी एक्सरसाइज अगर आप देखोगे तो एक्सरसाइज में से आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन करना है, यानी कि हर एक चैप्टर में से one shot answers, one shot नहीं, आपके जो वन सेंटेंस आंसर्स होते हैं, मैं उसमें तो कभी ऑप्शन देती ही नहीं हूँ। मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको 3 मार्क्स और 4 मार्क्स वाले क्वेश्चन का इंपॉर्टेंस देती हूँ। तो देखो, आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हर एक चैप्टर का कंपलसरी करना है। आपको क्वेश्चन नंबर 2 जो वेरी शॉर्ट आंसर रहता है, 1 मार्क का क्वेश्चन रहता है, वो भी आपको कंपलसरी करना होता है। अब इस चैप्टर में से जो 2 मार्क्स और 3 मार्क्स के क्वेश्चन है, 2 एंड 3 मार्क्स के क्वेश्चन, उसमें से कौन से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं? ये जो डिवाइसेस वाला क्वेश्चन है, 3 डिवाइसेस, डाइकोगेमी वगैरह वगैरह, तो ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट होते हुए पाया गया है। और जो फर्स्ट वाला क्वेश्चन है, पॉली एम्ब्रियोनी को हम कमर्शियली कैसे यूज़ कर सकते हैं, ये क्वेश्चन काफ़ी रिपीट किया हुआ पाया गया है। तो मेरा ये सजेशन रहेगा कि इन क्वेश्चंस को आप पढ़ के लिख के प्रैक्टिस करो और इन दोनों क्वेश्चंस को आप सिर्फ एक बार रीड कर लोगे तो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं तो क्वेश्चन नंबर फोर में चार ही क्वेश्चन है, इसमें से एक भी स्किप करने लायक नहीं है। अगर पिछली साल डबल फर्टिलाइजेशन आया था तो इस साल हो सकता है डाइकॉट डेवलपमेंट आ जाए, या आपको एनाट्रोपस ओव्यूल ड्रॉ करने बोले, या माइक्रोस्पोर का डेवलपमेंट बोलेंगे। तो चार ही क्वेश्चन है। अगर आप ये सारे के सारे शॉर्ट आंसर्स करते हो और ये सारे के सारे शॉर्ट आंसर्स करते हो तो ये चार क्वेश्चंस आपके ऑटोमेटिकली लर्न हो जाएंगे, because these questions are inter related with each other. तो इसमें आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको सारे क्वेश्चंस करने हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में के सारे क्वेश्चंस करने हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव के सारे फिलअप्स आपको करने हैं। ये डायग्राम का जो लेबलिंग पार्ट होता है दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, और मैच द कॉलम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सीधे सीधे हो सकता है चार मार्क्स के लिए ये मैच द कॉलम आ जाए तो आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी कि नहीं, मतलब आपकी लॉटरी निकल जाएगी। So this is very important, okay. इसके अलावा अब हम जाते हैं चैप्टर नंबर टू में। तो चैप्टर नंबर टू में देखो हमको क्या बताया गया है। ओके, तो चैप्टर नंबर टू का हमारा weightage again approximately seven to eight marks का है। इसमें से कौन से कौन से क्वेश्चन टेक्स्ट बुक में से इंपॉर्टेंट हैं जो आ सकते हैं, मैं आपको टेक्सचुअल क्वेश्चन का इंपॉर्टेंस बता रही हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले एमसीक्यूज आपको सारे करने हैं। यस, ये देखो एमसीक्यू आपको सारे करने हैं, वन शॉर्ट आंसर्स मतलब one statement one sentence answers जो होते हैं ये भी आपको सारे करने हैं। इसके टू मार्क्स के जो क्वेश्चन है ये देखो, ये फिल इन द ब्लैंक्स वाला जो क्वेश्चन है ये भी आपको सब करना है, इसमें से भी आप ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते। क्वेश्चन नंबर फोर भी आपको पूरा करना है। हाँ, क्वेश्चन नंबर फाइव में से आपका पार्चुरेशन वाला जो स्टेप्स है ये क्वेश्चन कभी नहीं आता, आप इसको स्किप कर सकते हो। हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ ओवरी, मतलब मैंने जितना क्वेश्चन देखा है तो टेस्टिस का हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर आता है, ओवरी का हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर ज़्यादा पूछते नहीं है, बट फिर भी मैं ऐसा बोलूंगी कि इसका आप एक बार ना डायग्राम प्रैक्टिस कर लेना ताकि आपको इसका थियोरी लिखने में आसानी हो जाए। ब्लास्ट्यूला का स्ट्रक्चर डिस्क्राइब करने के लिए नहीं पूछा जाता, लेकिन इसके डायग्राम्स आपको लेबलिंग के लिए दिए जाते हैं, तो इसमें से ये दो तीन क्वेश्चंस आप स्किप कर सकते हो। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, चार ही क्वेश्चंस है, चारों में से कुछ भी आ सकता है। एक साल ये आया था तो दूसरे साल ये आया था, तीसरे साल ये आया था, अभी लास्ट ईयर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था, तो इसीलिए चारों ऑप्शन में आप नहीं रख सकते, आपको चारों आंसर पढ़ना पड़ेगा। इनफैक्ट अगर आप सारे के सारे वन सेंटेंस आंसर्स पढ़ते हो, यानी वन मार्क और टू मार्क के आंसर पढ़ते हो, तो आप फोर मार्क का आंसर अपने आप खुद से बना सकते हो, इतना ईजी होता है ये, ठीक है। चैप्टर नंबर थ्री में जाते हैं। चैप्टर नंबर थ्री का वेटेज थ्री टू फोर मार्क्स है, तो इसमें से कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं मैं उसका आइडिया आपको दे सकती हूँ, ठीक है। इसमें से कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, लेट्स सी। देखो, एक आपके नियो मेंडलिज्म के ऊपर आएगा ही आएगा, एक क्रोमोसोमल डिसऑर्डर के ऊपर आएगा ही आएगा। एमसीक्यू आपको कंपलसरी सब करना होता है, वेरी शॉर्ट आंसर आपको कंपलसरी सब करना होता है। हम आते हैं शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस में, तो यहाँ पर आपको देखो कौन सा कौन सा क्वेश्चन आ सकता है। Enlist seven characters of pea plant, ये नहीं पूछा जाएगा, इतना सिंपल क्वेश्चन दसवीं का क्वेश्चन है, ये नहीं आता है। हाँ, आपको लॉ के बारे में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ये नियो मेंडलिज्म है, प्लियोट्रॉपी, तो इसके बारे में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मेंडल के सक्सेस का रीजन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, तो अगर आप एक बार पढ़ लोगे कि मेंडल का एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल क्यों हुआ तो आपके लिए ये यूजफुल हो जाएगा, ठीक है।
सेक्स डिटर्मिनेशन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, लिंकेज के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, पीकेयू ये आपका क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है, so this is also important. ये डिस्टिंग्विश बिटवीन वेरी इंपॉर्टेंट है, कुछ भी करो ये डिस्टिंग्विश बिटवीन स्किप मत करना, ठीक है। Chromosomal theory of inheritance explain करने के लिए नहीं आएगा, इसका आएगा तो शॉर्ट आंसर आएगा, मतलब वन मार्क या टू मार्क का क्वेश्चन आएगा। और पेडिग्री चार्ट भी अगर आप प्रैक्टिस करके जा सकते हो तो अच्छा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर में मैच द कॉलम आपको कंपलसरी करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव में what is di hybrid cross, देखो एक क्रॉस और एक एग्जाम्पल आता है, वन सेंटेंस में आपने ऑलरेडी टेस्ट क्रॉस का डेफिनेशन पढ़ा है, अब यहाँ पे आपको सिर्फ उसका सिग्निफिकेंस देना है। आपने ऑलरेडी ऊपर सेकंड लॉ पढ़ा है तो इधर पे आपको थर्ड लॉ दिया है, यहाँ पे डाई हाइब्रिड क्रॉस और थर्ड लॉ दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, तो ये और ये एक दूसरे से रिलेटेड है, हो गया। पार्थेनोजेनेसिस आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते, हाँ आप इसको ऑप्शन में छोड़ सकते हो, ये कंपलसरी है। क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो अगेन इस चैप्टर में से ज़्यादा कुछ ऑप्शन में छोड़ने लायक नहीं है। देखो कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं ना बच्चा जिनको आप ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते, कुछ चैप्टर्स में से ही आप चीज़ें ऑप्शन में छोड़ सकते हो। तो चैप्टर नंबर वन टू थ्री में से हम ज़्यादा ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते। चैप्टर नंबर फोर में देखते हैं कुछ ऑप्शन में छोड़ने लायक है क्या, तो भी एक दो क्वेश्चंस तो मैं ऐसे बता ही रही हूँ आपको कि जो आप नहीं करके जाओगे तो भी चलेगा, ठीक है। देखो इसमें से सब एमसीक्यू करना है, सब वेरी शॉर्ट आंसर्स करने हैं। थ्री टू मार्क के जो क्वेश्चंस होते हैं इसमें से आप कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ जेनेटिक कोड ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का एप्लीकेशन ये लास्ट ईयर आया था, तो this is important, okay. Describe the structure of operon, नहीं ये इतना डिटेल क्वेश्चन नहीं आएगा, हाँ this is important. T R ये इसका लेबलिंग इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फाइव में explain the process of DNA replication, this is important. ये टुकड़े में क्वेश्चन पूछा गया है, या तो ट्रांसक्रिप्शन या तो ट्रांसलेशन। यस, लैक ओपेरॉन का सिर्फ डायग्राम कर लो, पूरा थियोरी पढ़ने की जरूरत नहीं है। और ये जो क्वेश्चन है ये आपके इन दोनों क्वेश्चन से रिलेटेड है, तो अगर आपने क्वेश्चन नंबर टू और क्वेश्चन नंबर थ्री कर लिया तो क्वेश्चन नंबर फाइव आपका ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ये भी आपका प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन है। ओके, चैप्टर नंबर फाइव पे जाते हैं। चैप्टर नंबर फाइव में से कौन से क्वेश्चंस ऑप्शन में छोड़ सकते हैं, लेट्स सी। अगेन एमसीक्यू और वन मार्क क्वेश्चंस आपको सब करने हैं, ठीक है। MCQ all, one mark questions all, all definitions and everything you have to do. हाँ, शॉर्ट नोट के लिए आप।
एक ये फॉसिल वाला क्वेश्चन छोड़ सकते हो, एक ये वाला छोड़ सकते हो, ठीक है। मैच द कॉलम आपको सब करना है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में से ये करना है, ये करना है, ये छोड़ सकते हो, ये करना है, ये करना है, इसको छोड़ दोगे तो भी चलेगा। जेनेटिक वेरिएशंस के ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में आया है, या इसको आप एक बार रीड कर लेना, ठीक है। और मैं कोई भी मैच द कॉलम का पैराग्राफ आपको स्किप करने की बिल्कुल भी सलाह नहीं दूंगी, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्स में जाते हैं। एक तो इस साल पूरा पोर्शन आने वाला है तो थोड़ा सा ऐसे कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है कि कौन सा करना चाहिए कौन सा नहीं करना चाहिए। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको सारे करने हैं, वन मार्क क्वेश्चंस आपको सारे करने हैं। थ्री मार्क क्वेश्चन में से mechanism for absorption of water, discuss theory of water, ये मत करो, ट्रांसपीरेशन करो, ये भी मत करो, ये भी नहीं, ये वाला करो, ये वाला करो, ये डेफिनेशंस करो, डिस्टिंग्विश बिटवीन करो, ये करो, ठीक है। बाकी इनमें, इनमें से जो क्वेश्चंस मैंने टिक नहीं किए हैं वो आप ऑप्शन में छोड़ सकते हो। हाँ, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में से रूट हेयर का क्वेश्चंस करो, ये ऊपर ही देखो mechanic mechanism for opening and closing of stomata, इधर ऑलरेडी ये रिपीट हो गया है। हाइड्रोपोनिक्स, इसका डेफिनेशन देख लो, ठीक है, और हाइड्रोपोनिक्स का डेफिनेशन देख लो। आपको यहाँ पे नोट लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसके एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो, ठीक है। तो चैप्टर नंबर सिक्स में से काफी सारे क्वेश्चंस हम स्किप कर सकते हैं। चैप्टर नंबर सेवन में से क्या क्या करना है, let's see. Chapter number seven में से again MCQs compulsory, you have to do all, one one sentence questions all, two marks के जो क्वेश्चन है, ये थ्री मार्क्स के जो क्वेश्चन है, इसमें से डिफरेंशिएशन, डी डिफरेंशिएशन, डिस्टिंग्विश बिटवीन करना है, ये भी करना है, short day plant and vernalisation, ये पांचों क्वेश्चंस करने हैं। ये भी आपको करना है, ये नहीं किया तो भी चलेगा, ये एक बार कर लेना, ठीक है। ये लेकिन इसमें का सिग्मॉइड कर्व बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। चलो चैप्टर नंबर एट पे जाते हैं। ओके, चैप्टर नंबर एट में से कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, let's see. Okay, again MCQ आपको सब करने हैं, क्योंकि देखो एमसीक्यू ना बाहर से भी आते हैं, मतलब टेक्स्ट बुक के बीच में से भी आते हैं। Match the column you have to do all. Very short answer question, one mark question है ये, ये भी आपको सब करना है, ठीक है। हाँ, अब इधर आ जाओ शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में, ये नहीं किया चलेगा, this you have to do क्योंकि ये ट्रू और फॉल्स टाइप स्टेटमेंट है, ये भी आपको करना है। Blood plasma, yes, this also, this also, okay, ये सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं। गिव रीजन में से एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, ये तीन क्वेश्चंस करने हैं। डिस्टिंग्विश बिटवीन ऑल, एक डिस्टिंग्विश बिटवीन तो आएगा ही आएगा, मतलब दो डिस्टिंग्विश बिटवीन आएगा, एक ऑप्शन में छोड़ सकते हो, एक एग्जाम में लिख सकते हो। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में से प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन है, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। इसमें से ये वाला करो, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, दिस एंड दिस, ये चार क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओके ऑल राइट। तो चैप्टर नंबर वन से लेकर एट तक कौन से कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है मैंने आपको वो बता दिया है। आप बोलोगे मैम आपने सभी क्वेश्चंस करने को बोला है, तो ऐसा नहीं है, मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस ऑप्शन में छोड़ने का भी ऑप्शन दिया है। इससे ज़्यादा और ज़्यादा स्पेसिफिक क्वेश्चंस मैं अभी नहीं बता सकती क्योंकि इस साल आपका syllabus deleted plus non deleted दोनों है। तो पिछले पाँच छः साल के पेपर्स अगर देखे जाएँ तो उसके हिसाब से मुझे जो भी एनालिसिस समझ में आया है, मैंने उसके हिसाब से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो आपके साथ शेयर किए हैं। आई होप कि कुछ भी ना पढ़ने से अच्छा है कि एटलीस्ट आप कुछ चीज़ें पढ़ के जाओगे तो भी आपकी काफ़ी मदद हो जाएगी। समझो आपको बड़े बड़े आंसर से डर लगता है तो आप एटलीस्ट हर एक चैप्टर का question number one, question number two और क्वेश्चन नंबर थ्री करके जाओ, यानी कि एमसीक्यू, वन मार्क क्वेश्चन और टू मार्क क्वेश्चन। अगर आप इतना भी कर लोगे ना तो भी आप आराम से फोर्टी फाइव मार्क्स लाके बोर्ड्स में पास हो जाओगे, मैं गारंटी देती हूँ इस चीज़ की। अगर आप हर एक चैप्टर का MCQ, one short one mark question और टू मार्क क्वेश्चन करोगे तो भी आप आराम से फोर्टी फाइव मार्क्स लाके पास हो सकते हो, ठीक है। क्योंकि आपके पास बहुत सारे जो टू मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं ये जोड़ के आप थ्री मार्क्स का क्वेश्चन बना सकते हो, और आंसर एक्सटेंड करने में, स्ट्रेच करने में तो आप एक्सपर्ट हो ही। मैं बस एक ही चीज़ रेकमेंड करूंगी, मैंने आपके बोर्ड्स के प्रिपरेशन के लिए एक डूज और डोंट्स वाली वीडियो अपलोड की है, तो मेरी आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ ये डूज एंड डोंट्स वाली वीडियो जल्दी से जल्दी देखो, क्योंकि इसमें मैंने कुछ ऐसी ट्रिक्स बताई हैं, ऐसे इंस्ट्रक्शंस दिए हैं जो अगर आप अभी से फॉलो करना स्टार्ट करोगे तो आपको बोर्ड्स में काफ़ी ज़्यादा इससे हेल्प होगी। एक बार फिर से याद दिला दूं कि जनवरी में हमारा फिजिक्स और बायो का live one shot lecture start होने वाला है। उसका time table, day, schedule, live होगा कि रिकॉर्डिंग होगा, ये सब आपको telegram group पे और हमारे चैनल के कम्युनिटी पे मिल जाएगा। सो चैनल के साथ बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन को क्लिक करके रखो ताकि आपको सब नोटिफिकेशन मिलते रहे। आपके लिए बहुत सारा कंटेंट आने वाला है। जैसे मैंने आपको बायो के इंपॉर्टेंट डायग्राम और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं, अगर आप चाहते हो कि फिजिक्स के भी वैसे इंपॉर्टेंट डेरिवेशन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको अजय सर बताए तो आप कमेंट करके बोलो कि please Ajay sir we want important questions of physics, तो शायद सर का मन बदल जाए और सर आपके लिए वीडियो लेकर आ जाए। तब तक के लिए बने रहो चैनल के साथ। मैं इस वीडियो का पार्ट टू जल्दी लेकर आऊंगी। So all the best everybody, keep preparing, keep studying, take care of your health. I will see you very soon. Thank you for watching this video. Stay tuned.